आइडियल इंडिया टीवी, हर खबर बेट पिकल, सब्सक्राइब नाउ जबकि सत्ता पर राज कर रही बीजेपी के पास इस वक्त 255 विधायक है इससे आप मोटा मोटी आकड़ा और अनुमान लगा सकते हैं कि बीजेपी कहां पर खड़ी है और बीजेपी और एसपी कहां पर खड़े हैं ऐसे में कुछ संकेत मिल रहे हैं कि एक बार फिर बीजेपी एसपी का गठ जोड हो सकता है और ये गठ जोड 2024 लोगसभा के लिए होगा यहाँ पर एक बात बता दे चलें कि पिछले लोगसभा में दोनों पार्टियां एक साथ आ चुकी हैं फिर भी बीजेपी को हराने में काम्याबी नहीं मिली थी लेकिन अब की जो इशारे मिल रहे हैं उससे कहा जा सकता है कि एक बार फिर माया अखिलेश का मिलन हो सकता है और दोनों एक साथ मिलकर मोदी योगी को टक कर दे सकते हैं राजनीतिक विश्लेशक इसको कुछ इस तरह समझा रहे हैं कि आजकल हाली में समाजवादी पार्टी का राष्ट्रे सम्मेलन हुआ जिसमें गुरुवार को अखिलेश यादव ने जो कहा उससे तो यही कयास लगा जा रहे है जानकारों की माने तो अखिलेश यादव ने दो दिवसे सम्मेलन के दोरान एक बार फिर मायवती पर नीजी हमला नहीं किया और नाहीं बियस पी को लेकर कोई टिपड़ी की इसके अलावा उन्होंने लोहिया वादियों और अमबेटकर वादियों को साथ लेकर चलने की भी बात कही अमबेटकर वादियों को साथ लेकर चलने की बात को मायवती संग एक बार फिर से गटबंधन के संकेत के तोर पर भी देखा जा रहा है अखिलेश यादव ने इस से पहले बुद्वार को भी BSP या फिर मायवती पर कोई टिपड़ी नहीं की थी इतना जरूर कहा था कि हमने 2019 में BSP के साथ मिलकर चुनाव लड़ा और जो त्याग करना था वो भी किया ऐसे में राजनीतिक विशलेशकों के कान खड़े हो गए और वो सवाल उठा रहे हैं कि क्या एक बार फिर से वो BSP को साथ लेकर त्याग और सहीयोग की भावना दिखाएंगे जानकारी देते चलें कि 2019 के आम चुनाव में SP और BSP ने गड़ बंधन किया था और दोनों पार्टियों को 15 सीटों पर जीत हासल हुई थी लेकिन अकेले BSP के खाते में 10 सीटे ही थी इसी पर दोनों दलों के बीच विवाज शुरू हो गया था और अंत में एक बार फिर से ही ये अतिहासिक गड़ बंधन तूड गया था मईं 2022 के विधनसभा चुनाफ की बात करें तो BSP ने 37 फीसिदी का इतिहासिक वोट हासल किया लेकिन तब भी सत्ता से दूर रह गई मैं BSP को महज एक सीट ही मिली जिसका जिकर हम पहले कर चुके हैं ऐसे में यदि BSP और BSP के वोटों को मिला लिया जाए तो ये 49 फीसिदी हो जाता है शायद अखिलेश इसी वज़े से मायवती और BSP के प्रति उदार है ताकि 12 फीसिदी का साथ मिल जाए तो वो 2024 में अच्छा परिणाम दे सकते है जानकारी देते चले कि राष्ट्रे सम्मेलन में अखिलेश इदव को एक बार फिर से SP का ध्यक्ष चुन लिया गया उसके बाद उन्होंने मंच पर मौजूद जयाबच्चन के पैर छुकर आशिरवात लिया अखिलेश इदव के निर्विरोध निर्वाचन का एलान राष्ट्रे महसच्चिव और निर्वाचन अधिकारी राम गोपाल यादव ने किया राम गोपाल ने कहा कि अखिलेश के नाम का प्रस्ताव माता प्रसाथ पांडे आलम बदी समेथ 75 नेताओं ने किया केवल एक ही नामांकन हुआ था इसलिए अखिलेश इदव को ही अध्यक्ष चुन लिया गया इससे पहले इकबाल कादरी ने स्वागत भाशन में कहा कि अगर हम लोग लोकसभा में 50 से जादा सीट ले आए तो कोई भी सरकार अखिलेश के समर्थन के बिना नहीं बन सकती इनका रिकॉर्ड तो ये है कि शायदी कोई नेता इतना जेल गया होगा जितना रवीदाज महुत्रा जी जेल जा चुके हैं अगर कभी रिकॉर्ड के माद्यम से देखा जाएगा तो जन हित्मे और जनता के सवालों पर अगर कोई सबसे जादा संगर्ज करकर जेल गया है तो वो रवीदाज महुत्रा निकलेंगे हाला कि उन्हों के उन्हों ने अपने भाशन में बहुत बड़ा सबना दिखा दिया हम लोगों को लेकिन मैं अपने पसितनियों के सामने कहना चाहता हूँ ये लडाई बड़ी है हमारा कोई ऐसा सबना नहीं है कि हम उस इस्थान पर पहुंचें लेकिन हम समाज वादियों का ये सबना जरूर है कि जो समाज में बांटने वाली ताकते हैं उनको सत्ता से बाहर निकालने का काम हम लोग मिल करके करें और अगर पीशे मुड करके देखें हम जिस समय पिशला लोग सबा चुनावता 2019 का उस समय भी समाज वादियों ने कोशिश की थी और वो एतिहासिक फैसा लिया था जो ये देश के तमाम करोडों लोग सबना देख रहे थे कि बहुजन की ताकतें एक साथ एक मंच पर खड़ी हो जाएं जो कभी डाक्टर रामनो लोईया और हमारे संबिधान के रचेता जिनों ने संबिधान बनाया बाबा साथ भीम रामेड कर जी ने देखा था वो अपने जीते जी नहीं एक हो पाए लेकिन 2019 में समाज वादियों ने और मैं जानता हूँ कि हमें कोई भी त्याग करना पड़ा था हमने त्याग करकर के उस समझेते को करने का काम किया था अगर देश में देखें अगर किसी ने भारती जनता पार्टी से डट करके मुकाबला करकर के और लोग सबाकी सीटों को हराने का काम किसी ने किया था तो 2019 में समाजवादी लोगों ने मिलकर के बाबा साब भीमबा अमरिकाजी के सिद्धानतों को लेकर के आगे बढ़कर के उन्हें हराया था हम लोग जो समाजवादी लोग जो चाहते थे कि बड़ी जीत हासिल हो लेकिन जिस तरह के लोग सत्ता में हैं उन्होंने हर चीश का दुर्प्यों किया हम काम्याब नहीं हुए उसके बाद दुबारा समाजवादी ने और हम लोगोंने मिलकर के बाइस का चुनाव लड़ा था जो हमारी विचारदार से मिलते जुलते लोग थे जो उस समय संगर्ज कर रहे थे बीजेपी को हटाने के लिए उन सब को साथ लाकर के हम लोगोंने एक मंच पर एक गड़वन्दन तयार किया और मुझे खुशी है इस बात की कि दो हजार बाइस में अभी तक का सबसे ज़्यादा बोर्ट परस्थ अगर किसी दल को मिला था और हमारी समाजवादी पार्टी को सबसे ज़्यादे बोर्ट के प्रस्थ में हम लोग हासिल किये थे सीटें बढ़ गई दो गुनी हो गई जीत नहीं पाए लेकिन मैं ये कह सकता हूँ आज 1922 के प्रयोग ने और जिस तरीके से हमारे काईगरता नेताओं ने काम किया हमारी सीटें बढ़ी न हो जितनी हम लोग चाहते थे लेकिन हम समाजवादी लोग ये जान गए हैं कि बीजेपी का मुकाबला अगर कोई कर सकता है और बीजेपी को कोई हरा सकता है तो यही समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी के कार करता हो नेता जो पलब्दियां हैं हम समाजवादियों की कोई एक नहीं है समाजवादियों को जब जब सरकार बनाने का मौका मिला है जब नेता जी मुख्यमंती बने नेता जी कई बार मौका उन्हें दिया जंता ने हम लोग उन्हें जंता के लिए काम किये जंता के खुशाली कैसे हो हमारा किसान कैसे खुशाल हो हमारे किसान की पैदवार कैसे बढ़े किसान की आय कैसे बढ़े किसान को कैसे सुपधा दिया जाए हमारे बहुत सारे समाजवादी यहां पुराने निता होंगे जिन्होंने देखा होगा कि जब निता जी सरकार में आये थे तो उन्होंने किसानों का सबसे पहले दसजार का करजब माफ करकर के दिखाया था करजा माफ हुआ किसान को रहात पहुचाई सिचाई से लेकर के खाद बीश दवाई का इंतिजाम और जो चुंगी लगा करती थी उसको भी खतम करने का काम अगर किसी ने किया तो नेताजी ने और समाजवादियों ने करकर के दिखाया था